Hello students, good morning. Today in this video I will teach you classic Sanskrit chapter 4 Guru Bhakta Eklavya and also solve the exercise questions. पाठ चार गुरु भक्त एकलव्य। स्टूडेंट्स मेरे साथ पढ़ने का अभ्यास करेंगे इसको। द्वापर युगे एक भील पुत्र आसीत। द्वापर युग में एक भील पुत्र है। जैसे आपको पता है चार युग होते हैं, उसमें एक युग होता है द्वापर युग। द्वापर युग मतलब बहुत प्राचीन समय की बात हो रही है। एक भील पुत्र आसीत, एक भील का पुत्र था। भील एक जनजाति का नाम है। भील मतलब जो जंगलों में निवास करने वाली जनजातियां होती हैं उनका एक, उसका भील पुत्र का लड़का था। तस्य नाम एकलव्य आसीत, उसका तस्य माने उसका नाम एकलव्य था। सह पृथ्व्याभ्याम सह वने वसति स्म, वह पृथिव्याम माने पिता के साथ सह वने वसति स्म, वह वन में निवास करता था। सह अति बुद्धिमानम आसीत, वह बहुत बुद्धिमान था। सह धनुर्विद्यां प्राप्तुम इच्छति स्म, वह धनुर्विद्या प्राप्त करना चाहता था, अर्थात धनु धनुष विद्या प्राप्त करना चाहता था। एकदा सह गुरु द्रोणाचार्यस्य समीपं गत्वा नवेद्यत। एकदा मने एक बार, सह मने वह, गुरु द्रोणाचार्यस्य मने गुरु द्रोणाचार्य के समीप मने पास, गत्वा मने गया, और क्या किया, न्यवेदयत और निवेदन किया। गुरुदेव अहम धनुर्विद्याम, हे गुरुदेव, हे गुरुजन, अहम गुरु विद्याम प्राप्तुम इच्छामि, मैं गुरु विद्या प्राप्त करना चाहता हूँ। अतः कृपया माम शिष्य रूपेण स्वीकरोत, अतः कृपया मुझे शिष्य के रूप में स्वीकार करें। द्रोणाचार्य प्रत्यवदत्, द्रोणाचार्य ने उत्तर दिया, पुत्र अहम तु केवलम कौरव पांडवान एव पुत्र, हे पुत्र, अहम तु मैं तो केवल कौरव पांडवान, कौरवों को और पांडवों को एव ही शिक्षा शिक्षा देता हूँ। देखेंगे दूसरे पैराग्राफ पर। एकलव्य निराशो भूत्वा, एकलव्य निराश होकर के स्वकुटीरम प्रत्यागच्छत, अपने कुटी की तरफ वापस आ गया, प्रत्यागच्छत वापस आ गया। परम सह द्रोणाचार्यम, लेकिन वह द्रोणाचार्य को मनस्य गुरु रूपेण, मन में ही मन गुरु के रूप में अमन्यत मान लिया। सह स्वकुटीरस्य समीपम, वह अपनी कुटी के समीप द्रोणाचार्यस्य मन द्रोणाचार्य का एकाम प्रतिमा मन एक प्रतिमा अरचयत, वो क्या किया, बनाता है, अर्थात गुरु द्रोणाचार्य का अपनी कुटी के पास ही एक मट्टी का प्रतिमा बना देता है। तदारभ्य सह, उसके बाद से वह प्रतिदिनम मूर्तिम गुरु मत्वा, वह मूर्ति को गुरु मान करके धनुर्विद्या अभ्यासम प्रारंभ, अर्थात उस मिट्टी के मूर्ति को ही अपना गुरु मान लेता है और गुरु मान करके धनुष विद्या का अभ्यास करना प्रारंभ कर देता है। एवं एकलव्य कालांतरे, और इस प्रकार से एकलव्य कालांतर माने कुछ समय बीतने के पश्चात धनुर्विद्यायाम निष्णातः अभवत्, धनुष विद्या में निपुण हो गया। यहाँ देखेंगे नेक्स्ट पैराग्राफ। एकदा एकलव्य धनुर्विद्याया अभ्यासम करोति स्म। एक बार की बात है, एकलव्य धनुष विद्या का अभ्यास कर रहा था। तदैव एक कुकुरः तत्रागतः, तभी वहाँ एक कुत्ता आ गया। तम दृष्ट्वा, उसको देख करके अर्थात एकलव्य को देख करके कुकुरः अबुक्कत, अर्थात कुकुर जो है वह कुत्ता जो है अबुक्कत में भौंकना शुरू कर दिया। एकलव्य तस्य कुकुरस्य मुखम सरहि असिव्यत, एकलव्य जितनी बार वो वो कुत्ता मुंह खोला उतनी उससे अधिक उसके मुंह में क्या किया, सरही माने तीर, असिव्यत माने पहुंचा दिया, अर्थात उसके मुंह में उसका मुंह जो है बाणों से तीरों से भर दिया। तदैव तत्र द्रोणाचार्य, तभी उसी समय वहाँ पर तत्र माने वहाँ द्रोणाचार्य आगतः माने द्रोणाचार्य आ जाते हैं। सह कुकुरम दृष्ट्वा, वह कुकुर को कुकुर को देख करके अर्थात इस कुत्ते की स्थिति को देख करके एकलव्यम, एकलव्य से अपृच्छत पूछते हैं, भो बालक कह तव गुरु, हे बालक तुम्हारा गुरु कौन है। एकलव्य प्रत्यवदत, एकलव्य कहता है, भवान हे प्रभु, हे हे महानुभाव, एव मम गुरु, आप ही मेरे गुरु हैं। अहम भवंतम गुरुमत्वा, मैं आपको गुरु मान करके धनुर्विद्याभ्यासम अकरवम, धनुर्विद्या का अभ्यास किया। इदम श्रुत्वा, यह सुन करके द्रोणाचार्य अवदत, द्रोणाचार्य कहते हैं, यदि एवमस्ति तु मह्यम, यदि ऐसा है तो तू माने तुम, मह्यम माने मुझे, गुरु दक्षिणाम यच्छ, मुझे गुरु दक्षिणा प्रदान करो, मुझे गुरु दक्षिणा दो। एकलव्य एकलव्य कहता है आह, कहता है एकलव्य कहता है आह आज्ञाम ददातु भवान, हे, हे आप मुझे आज्ञा दें। द्रोणाचार्य अकथ्य, द्रोणाचार्य कहते हैं, अहम तव दक्षिण हस्तस्य अंगुष्ठम वांछामि, मैं तुम्हारा दाहिने हाथ का, दक्षिणस्य हस्तस्य माने दाहिने हाथ का, अंगुष्ठम माने अंगूठा, वाच्छाम माने चाहता हूँ। एतत् श्रुत्वा, यह सुन करके एकलव्य त्वरितम एव स्वांगुष्ठम अछुरत गुरुवे च असमर्पयत। वो क्या करता है, ऐसा सुन करके एकलव्य त्वरितम मने बहुत ही शीघ्रता से स्वांगुष्ठम अपने अंगूठे को अछुरत मने काट करके गुरुवे च असमर्पयत माने गुरु को प्रदान कर दिया, गुरु को दे दिया, समर्पित कर दिया गुरु के पास। स्टूडेंट्स अब देखेंगे आपके बुक्स में शब्दार्थ दिए गए हैं, इस शब्दार्थ को आप अपनी कॉपी में लिख लेंगे, आपके पास बुक होगा अपने बुक से भी लिख लेंगे इसको और इसको याद भी करेंगे। न अब अब स्टूडेंट्स अभ्यास करके पूरा करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत लिखत। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। क है भीलपुत्र क आसीत, भीलपुत्र कौन था? तो आपको पता है भीलपुत्र एकलव्य आसीत। वैसे इन प्रश्नों का उत्तर मैं आपको एक पेज पर दे रहा हूँ। एकलव्य कुत्र वसति स्म, एकलव्य कहाँ रहता था? तो एकलव्य पितृभ्याम सह वने वसति स्म, अर्थात एकलव्य पिता के साथ वन में रहता था। ग एकलव्य द्रोणाचार्य समीपम किमर्थम अगच्छत, एकलव्य द्रोणाचार्य के समीप किस लिए गया? तो एकलव्य द्रोणाचार्यस्य समीपम धनुर्विद्या प्राप्तुम अगच्छत। घ निराश भूत्वा एकलव्य किमकरोत्, निराश होकर के एकलव्य ने क्या किया? तो निराशा भूत्वा एकलव्य स्वकुटीरम प्रत्यागच्छत, अपने कुटी के पास वापस चलाता है। एकलव्य मनसि द्रोणाचार्यम गुरु मत्वा किम अकरोत्, एकलव्य मन में द्रोणाचार्य को मान करके क्या करता है? एकलव्य मनसि द्रोणाचार्य से गुरु मत्वा धनुर्विद्या अभ्यासम करोत्, अर्थात उनको गुरु मान करके धनुष विद्या का अभ्यास करना शुरू कर देता है। एकलव्य द्रोणाचार्यम किम प्रत्यति, एकलव्य ने द्रोणाचार्य से क्या कहा? छह द्रोणाचार्य गुरुदक्षिणाम किम वांछत, द्रोणाचार्य ने गुरुदक्षिणा के रूप में क्या मांगा? तो स्टूडेंट्स इन सभी प्रश्नों का उत्तर और स्पष्ट रूप से मैं आपको नेक्स्ट पेज पर दे दे रहा हूँ। इसके बाद प्रश्न नंबर दो पर ध्यान देंगे। रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों को भरिए, फिल इन ब्लैंक्स पर ध्यान देंगे। क है द्वापर युगे एक, यहाँ भरेंगे भीलपुत्र आसीत। ख में भरेंगे एकलव्य अति बुद्धिमान आसीत, यहाँ भरेंगे बुद्धिमान भरेंगे। ग एकलव्य धनुर्विद्या प्राप्तुम इच्छति स्म, यहाँ प्राप्तुम धनुर्विद्या प्राप्तुम इच्छति स्म लिखेंगे। घ में लिखेंगे सह कुटीरस्य समीपे द्रोणाचार्यस्य एकाम प्रतिमाम अचर्यत, यहाँ द्रोणाचार्य से लिखेंगे। अंगम लिखेंगे कालांतरे एकलव्य धनुर्विद्यायाम निष्णातः, यहाँ भरेंगे निष्णात अभवत। अपने बुक से भी देख सकते हैं इसको। एकदा तम दृष्ट्वा एक कुकुरः अभुक्कत, यहाँ आप भरेंगे कुकुरः।
प्रश्न नंबर तीन, उचित विकल्पे चिन्हम नियोजयत। उचित विकल्प पर चिन्ह लगाइए। आप टिक द करेक्ट आंसर पे हैं। इसमें देखेंगे प्रश्न नंबर एक के तीन ऑप्शन होंगे, तीन उत्तर होंगे, उसमें से कोई एक सही है जिसको आपको टिक करना है। एकलव्य, जैसे पहला प्रश्न है, एकलव्य आसीत। एकलव्य क्या था? भीलपुत्र। तो आप भीलपुत्र सही है, आप भीलपुत्र पर टिक करेंगे इसे। ख, एकलव्य वसत्यस्म, कहाँ एकलव्य कहाँ रहता था? नगर में या कि गाँव में? नहीं, वन में, इसलिए आप यहाँ वन पर टिक करेंगे। ग, एकलव्य प्राप्तुम इच्छते, एकलव्य क्या प्राप्त चाहता था? शास्त्र विद्याम, शस्त्र विद्याम, दोनों नहीं, बल्कि धनुर्विद्याम, धनुर्विद्या प्राप्त करना चाहता था। घ, द्रोणाचार्य केवलम पाठ्यते स्म। द्रोणाचार्य किसको पढ़ाते थे? कौरवान, पांडवान या कौरव पांडवान? तो आप यहाँ पर लगाएंगे कौरव पांडवान। यहाँ सर्व बाल का नाम, नाम आपकी बुक में लिखा होगा तो उसको काट देंगे, कौरवान पांडवान यहाँ लिखेंगे। यहाँ पर आप इसको लिख करके टिक करेंगे, क्योंकि वो कौरव और पांडव दोनों को पढ़ाते थे। द्रोणाचार्य गुरु दक्षिणायाम अवांछत। गुरु द्रोणाचार्य गुरु दक्षिणा के रूप में क्या मांगे? वाम हस्तम नहीं, वाम हस्तस्य अंगूठा, बाएं हाथ का अंगूठा नहीं, दक्षिण हस्तस्य अंगुष्ठम अर्थात दाहिने हाथ का अंगूठा उन्होंने मांगा। प्रश्न नंबर चार है, सुमेलनम कुर्तः, सही मिलान कीजिए। अब देखेंगे भीलपुत्र कौन था? एकलव्य था, तो क को आप चौथे से मिलाएंगे। ख द्रोणाचार्य प्रतिमाम, गुरु द्रोणाचार्य, दक्षिणा, गुरु दक्षिणा किसने मांगा? क्या मांगा? दक्षिण हस्ता हस्तस्य अंगुष्ठम। गुरु अमन्यत प्रतिमा, प्रतिमा को गुरु अपना मान लिया। सरई कुकुरस्य मुखम, तो इसको आप देख लेंगे, ऐसे मिलान कर लेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखितेषु पदेषु प्रयुक्तानां प्रत्ययानां मूल शब्दांच लिखत। निम्नलिखित शब्दों में प्रयुक्त प्रत्यय और मूल शब्द लिखिए, जैसे गत्वा, प्राप्तुम, आरभ्य, आगतः, दृष्ट्वा। इसमें बताना है कि कौन सा इसमें मूल शब्द क्या है, उसमें प्रत्यय क्या लगा है। तो गत्वा में गम शब्द जो है मूल है और कत्वा प्रत्यय लगाया गया है। इसी तरह से प्राप्तुम में प्रधन आप जो है मूल शब्द है और तुमुन प्रत्यय लगाया गया है। आरभ्य में आधन रंभ रभ यह जो होता है यह मूल शब्द है और ल्यप जो है यहाँ पर प्रत्यय लगाया गया है। आप देखेंगे यहाँ आगतः में आधन गम है मूल शब्द और कत प्रत्यय लगाया गया है। दृष्टवा में दृश्यधन दृश्य मूल शब्द है और कत्वा प्रत्यय लगाया गया है।
निम्नलिखितेषु पदेषु प्रयुक्तानां विभक्ति वचनम च लिखत। निम्नलिखित पदों में प्रयुक्त विभक्ति और वचन लिखिए। जैसे इसमें बताना है, जैसे वने द्रोणाचार्य से गुरुदेव मम अहम, इसमें जो है पद है, इसमें कौन सी विभक्ति है और कौन सा वचन है। तो वने में सप्तमी विभक्ति है, एक वचन है। द्रोणाचार्य से में षष्ठी विभक्ति एक वचन, गुरुदेव में अष्टमी विभक्ति एक वचन, माम में द्वितीय विभक्ति एक वचन, अहम में भी प्रथमा विभक्ति और एक वचन। अब प्रश्न नंबर सात पर ध्यान देंगे, संधि विच्छेद कुरुत, संधि विच्छेद कीजिए। प्रतिधन वदत, तो प्रतिधन अवदत। ख में प्रत्यागच्छत, प्रतिधन आगच्छत, सही लिखेंगे बिल्कुल अपनी कॉपी में। ग में लिखेंगे तदैव, तदाधन एव, इसका संधि विच्छेद। घ में लिखेंगे कालांतरम, कालधन अंतरम। यहाँ पर अ और अ मिलकर के आ हो गया, दीर्घ संधि होता है। घ में अंग में देखेंगे तदारभ्य, तत्धन आरभ्य। च में द्रोणाचार्य, द्रोणधर आचार्य। फिर छ में लिखेंगे स्वांगुष्ठम, स्वधन अंगुष्ठम। धनुर्विद्याम, धनुधन विद्याम। स्टूडेंट इसको में कोई गलती नहीं करेंगे, सही से लिखेंगे अपनी कॉपी में और बुक्स में भरेंगे और इसका अभ्यास भी करेंगे। प्रश्न नंबर आठ है, संस्कृते अनुवादम कुरुत, संस्कृत में अनुवाद कीजिए। द्वापर युग में एक एकलव्य नाम का बालक था। एकलव्य धनुष विद्या प्राप्त करना चाहता था। आप देखेंगे कि क से लेकर के चौ तक जितने इसमें ये हिंदी में लिखे गए हैं, इसको संस्कृत में अनुवाद करना, तो इसका संस्कृत का अनुवाद चूँकि यहाँ स्पष्ट नहीं है, इसलिए मैं आपको नेक्स्ट पेज पर दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से इसको लिख लेंगे और इसका प्रतिदिन अभ्यास करेंगे।